इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Granny chapter 2 का सबसे डिफिकल्ट एस्केप यानी कि helicopter escape कैसे किया जाता है। ओके, तो जैसे मैं Granny chapter 1 में Granny को कैद कर देता हूँ ना पहली, वैसे ही हमने Granny chapter 2 में भी करना है। सबसे पहले मैं यहाँ से नीचे आ जाता हूँ और बोट के साथ देखता हूँ यहाँ पे कुछ पड़ा तो नहीं हुआ है। ओके, यहाँ इस बक्से के ऊपर कुछ नहीं पड़ा हुआ, ठीक है। बोट एस्केप तो आपने देख लिया था पिछली वीडियो में, आज मैं आपको सिखाऊंगा helicopter escape kaise karna है। यहाँ पे अगर आपको कुछ ना कुछ पड़ा हुआ मिल जाए ना, ओके मुझे मिला है डोर लॉक, ठीक है, ये हमारे किसी काम का नहीं है क्योंकि हम डोर एस्केप नहीं कर रहे हैं। अब आपने ये वाला दरवाजा खोलना है और यहाँ पे आके इसके सेंटर में ड्रॉप कर देना है, सेंटर में बिल्कुल। ओके, सेंटर में वो ड्रॉप हो गया। अब आपने आना है यहाँ पे इस दरवाजे के पीछे यहाँ के बैठ जाना है और ऐसी एंगल बनानी है कि आपको वो वाला दरवाजा आधा दिखे, ठीक है। अब वो Granny आपको नहीं देख पाएगी, ठीक है। अगर अकेली Granny आई तो फिर आप उसको फंसा सकते हो, बट अगर दोनों Granny और ग्रैंडपा दोनों आ गए फिर आपको ये दरवाजा बंद करके सीधा ऊपर भाग जाना है, ठीक है। मुझे ऊपर से पियानो के बजने की आवाज़ आ रही है, मतलब Granny नीचे नहीं आ रही, ठीक है। अब मैंने इस चीज़ को वापस से दोहराना है। ओके, डोर लॉक वहाँ पे फेंक दिया मैंने। अब मेरे को यहाँ पे दरवाजे के पीछे वापस बैठ जाना है। Granny chapter 2 में आपने सब्र रखना है, ठीक है, जल्दबाजी से काम नहीं लेना। जल्दबाजी से काम होता है Granny chapter 1 में। ओके, Granny आ गई है, ग्रैंडपा नहीं आ रहा है, ठीक है। अब मैंने जाके यहाँ पे ये वाला स्विच दबाना है, वो Granny उसमें कैद हो जाएगी। अब Granny हमें 2 मिनट तक परेशान नहीं करेगी। अब ग्रैंडपा ना आ रहा ऊपर, उसको सुनाई तो देता है बट उसको सुनाई बड़ा कम देता है। अब हमने ये वाले ड्रॉर्स चेक करने हैं, यहाँ पे हमें बोट की मिल गई है। ओ ग्रैंडपा आ गया आईसीयू बोलते बोलते। तो यहाँ पे हमें मिला है एक ग्लास फ्यूज, ठीक है, ये चीज हमने याद रखनी है। अब होपफुली हमें ऊपर से स्टन गन मिल जाए यार। अ, हैंड व्हील, चलो ये नहीं चाहिए। अबे तुझे मैं दिख नहीं रहा हूँ क्या? दिख रहा हूँ, दिख रहा हूँ, दिख रहा हूँ इसको रिस्क नहीं लेना हमने, ठीक है। स्टोर में भी देख लेता हूँ कि यहाँ पे कुछ नहीं है। देखा, Granny से 2 मिनट के लिए छुटकारा पाया और हमें कितना फायदा हो गया। हम एक तरफ से घेरे गए, दोनों तरफ से नहीं घेरे गए। यहाँ से मुझे कटिंग प्लायर मिल गया, यहाँ शोर मचा दिया मैंने रूम में। अब वो ग्रैंडपा आता होगा। ग्रैंडपा बहुत ज्यादा रिस्की है, पता है, कभी कभी उसको सुनाई देता है और कभी कभी नहीं सुनाई देता है। अब हमें ये चेन कटर ऊपर यूज होंगे, ठीक है, सिक्योरिटी रूम में। और यहाँ सिक्योरिटी रूम के बाहर मैंने ये फेंक दिया है चेन कटर। डोर हैंडल, चलो ये तो मेरे किसी काम का नहीं है। यहाँ ड्रॉर्स में देख लेता हूँ क्या है। सेफ की पड़ी हुई है यहाँ पे, ठीक है। इसको करते हैं अनलॉक। यहाँ से नीचे चलते हैं और होप करते हैं यहाँ पे ग्रैंडपा ना हो। वो ग्रैंडपा यहाँ पे सोया हुआ है, वो शोर मचाया, वो जाग गया, ठीक है। अब इस रूम के सामने यहाँ पे सेफ है, इसको खोलते हैं और यहाँ से भागते हैं, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना हमने। सेफ की को यहीं पे ड्रॉप करते हैं। आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा है। अब तो Granny भी जाग गई होगी, इसलिए हमने क्या करना है, वेपन ढूंढने की कोशिश करनी है अब। और यहाँ पे ये जो बक्से पड़े हुए हैं ना, यहाँ पे Crowbar लगता है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा वेट करता हूँ और Granny को वापस अपने जाल में फंसा देता हूँ। अब इन्हें यहाँ पे भी चेक कर लेना कि यहाँ पे कुछ है तो नहीं। अब I think 2 minute हो गए हैं, मुझे Granny को नीचे बुला लेना चाहिए, ठीक है जी। वहीं पे फेंक दिया मैंने वो चीज़ और अब मैं यहाँ पे आके बैठ जाता हूँ। अब मुझे लगता है कि Granny ग्रैंडपा दोनों एक साथ आएंगे, जो कि रिस्की है काफ़ी। ओ भाई, ग्रैंडपा यहाँ से नीचे जा रहा है।
Granny उस रूम के अंदर चली गई है। चलो कोई बात नहीं, एक काम करता हूँ, इस स्विच को ऑन करता हूँ, granny gone for two minutes. अब मैं सीधा ऊपर चलता हूँ। भाई साहब ये सही हो गया। और इस डोर में देख लेता हूँ यहाँ पे सेफ में क्या पड़ा था। अच्छा स्पार्क प्लग मिला है यहाँ से। ओके यहाँ पे रेंच पड़ा हुआ है, ठीक है। एक काम करता हूँ, रेंच को सेंटर में ड्रॉप कर देता हूँ पियानो वाले रूम में। ओके पियानो के सामने मैंने इसको ड्रॉप कर दिया है। अब यहाँ पे ये जो बच्चा है ना, ये हमें खा सकता है, इसके पास नहीं जाना है। और यहाँ पे पानी भी है, पानी के अंदर ऑक्टोपस है, इसलिए आपने पानी के जरा सा भी नजदीक नहीं जाना है। और आप यहाँ पे देख सकते हो ग्रैंडपा की छाती में लगी हुई है एक की, ये हमें सिक्योरिटी रूम तक ले जाएगी, ठीक है। एक काम करता हूँ, अब ऊपर चलता हूँ और स्टन गन ढूंढने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ से तो मुझे कुछ भी नहीं मिल रहा है। इस फोटो को भी हटा के देख लेता हूँ, कभी कभी इसके पीछे भी कुछ पड़ा होता है। अभी तो नहीं पड़ा हुआ फिलहाल, यहाँ भी कुछ नहीं पड़ा हुआ। ये पीस ऑफ पिक्चर हमें use होंगी सिक्योरिटी रूम के ऊपर, ठीक है। इसको भी यहीं पे ड्रॉप कर देता हूँ। एक मिल गया है, हमें दो और चाहिए। ओके और यहाँ पे भी Crowbar use होगा, बट मेरी फेवरेट चीज़ स्टन गन नहीं मिल रही। ओ भाई जैसे ही नाम लिया हाजिर। चलो जी, ओके ग्रैंडपा नीचे से आ रहा है। हेलो ग्रैंडपा, ये लो आप अपनी खुराक ले लो, ठीक है। और ये सिक्योरिटी की मुझे दे दो। अच्छा सिक्योरिटी नहीं की छोड़ो, सिक्योरिटी की छोड़ो। ओ भाई Granny आ गई। देखा देखा सिक्योरिटी की ना लेने का कितना बड़ा फायदा हुआ। अब मैं क्या करता हूँ, स्टन गन को यहाँ सिक्योरिटी रूम के बाहर ड्रॉप कर देता हूँ, बाद में उठाऊंगा इसको। और ग्रैंडपा की छाती से सिक्योरिटी की ले लेता हूँ। चल भाई दे दे ये मुझे। भाई बहुत तेज है ये Granny chapter 2 की जगह बहुत छोटी है। सिक्योरिटी की को खोल के यहाँ बाहर ड्रॉप कर देता हूँ और यहाँ पे कुछ नहीं है। अब यहाँ से ना आप Granny और ग्रैंडपा पे नजर रख सकते हो कि वो दोनों कहाँ पे हैं। जैसे कि ये देखो, ये सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं घर में हर जगह, सारे के सारे फंक्शनल हैं। ओके एक पीस ऑफ पेंटिंग मेरे को यहाँ बेड के ऊपर मिल गया है, इसको भी मैं यहाँ पे सेंटर में ड्रॉप कर देता हूँ। अब मेरे को Crowbar चाहिए और मुझे चाहिए एक shotgun. इन सीढ़ियों से ऊपर चढ़ के आता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ इस रूम में कुछ है तो नहीं। ये ड्रॉअर से helicopter का manual मिल गया। अब हमें helicopter उड़ाने में आसानी होगी, helicopter मेरा क्रैश नहीं करेगा। इस रूम में आके हमने यहाँ पे रखने तीनों पिक्चर्स के पीसीस, ठीक है। जैसे ही हम यहाँ पे पिक्चर्स के तीनों पीसीस रख देंगे, ये वाला गेट खुल जाएगा। ये वाला दरवाजा भी खोल के देख लेते हैं, इस कबर्ड में क्या है, कुछ भी नहीं है। अब वहां सामने आप देख रहे हो, वहां पे हमने shotgun को शूट करना है और ये जो छोटा सा गेट है ना, ये खुल जाएगा, फिर हम यहाँ पे अंदर एंटर हो सकते हैं। और उस चेन को काटने के लिए मुझे चाहिए चेन कटर, जो कि नीचे छोड़ दिया मैंने। ओके सिक्योरिटी रूम के बाहर ही मैंने वर्क की थी। Stun gun, stun gun, stun gun. Okay आ जाओ दोनों। लो Granny, ये लो। अब ग्रैंडपा कहाँ है आपका? I think grandpa, okay grandpa यहाँ पे है। ये लो जी, स्टन गन बना ली वापस। अब इसको यहाँ पे सेंटर में ड्रॉप कर देता हूँ। ओके हमारा रेंच यहीं पे है, इससे हम पानी का बहाव रोक सकते हैं, ठीक है। ये रेंच मैंने पकड़ लिया है। अब ये जो पानी है ना, जिसके अंदर एक खूंखार क्रोकोडाइल है, उसको हमने यहाँ पे आने से रोकना है। उसके लिए हमें ये वाला बोल्ट खोलना पड़ेगा और ये खुल गया। रेंच को सीधा यहीं पे ड्रॉप करते हैं। अब वापस ऊपर चलते हैं। अब उस बच्चे के बाहर आने से पहले मैं ये पीस ऑफ पेंटिंग उठा लेता हूँ। चलो जी, पीस ऑफ पिक्चर मैंने उठा लिया। अब इसको सिक्योरिटी रूम के बाहर फेंक देता हूँ। बाहर के फेंकना, इसको सीधा ऊपर ही ले जाता हूँ, ठीक है। कितना ही टाइम लगेगा। यहाँ पे ऊपर चढ़ते साथ यहाँ पे आ गया है हमारा ये प्लेट, इसके ऊपर रख देता हूँ मैं पिक्चर का पार्ट। एक पार्ट हो गया, ये आ गया दूसरा पार्ट और ये आ गया हमारा तीसरा पार्ट। चलो अब मैंने ये दरवाजा खोल देना है। अब यहाँ पे हमें use होगी shotgun. Shotgun की मदद से हमने इन तीनों टारगेट्स को हिट करना है और ये तीनों ग्रीन हो जाएंगे, ठीक है।
यहाँ पे हमें काफ़ी ज़्यादा एमो मिल जाएगा, ठीक है? अनलिमिटेड एमो इधर, बिल्कुल टेंशन की ज़रूरत नहीं है। और ये वाला दरवाज़ा खुल जाएगा, ठीक है? अब मैं अगला काम क्या करता हूँ, जो मैं करना पसंद करता हूँ, एक काम करने के बाद मैं Granny और ग्रैंडपा को स्टन करना पसंद करता हूँ, ठीक है? कहाँ छोड़ी थी मैंने स्टन गन? ओके, यहाँ पे है, ठीक है? अभी उसने मुझे हिट कर दिया यार, देखा उनकी रेंज काफ़ी ज़्यादा है इन दोनों की। अब मुझे वही प्रोसेस रिपीट करना पड़ेगा। Granny तू कैसे मेरे जाल में फंस जाती है हर बार? Okay now where is my stun gun? Grandpa तो नहीं आ रहा होगा कैसे? नहीं ग्रैंडपा नहीं आ रहा, वो सामने है। ग्रैंडपा इधर आ जा। Grandpa oh hello. I think मुझे इस स्टन गन से ही उस बार वाले बच्चे को शूट करना पड़ेगा। होता भी है ये कि नहीं? अच्छा हो गया। ओ यस, ये तो फर्स्ट टाइम किया मैंने। ग्रैंडपा आ रहा होगा क्योंकि मैंने उसके बच्चे को मार दिया, बट तू भी जा रहा है उसके साथ। I am so sorry. अब Granny भी आने वाली होगी। ओके Granny नहीं आ रही है, ठीक है। दुखी हो गई है स्लेंड्रीना, बट हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता है। हमें यहाँ पे चाहिए अपना Crowbar. यस, अब Crowbar की मदद से मुझे shotgun मिल जाएगी। चलो वो दोनों बक्से खोल के देखते हैं अब। बट Granny ना आ रही हो यार यहाँ से। एक काम करता हूँ, Granny को पहले स्टन कर देता हूँ। पियानो बजा के बुलाओ उसको। अभी नीचे है क्या? कहाँ है ये? ओ बढ़िया कीतबा। अबे ये कितनी तेज आई यहाँ से। ये ले खुराक अपनी। अब स्टन गन को यहीं पे ड्रॉप करते हैं और नीचे देखते हैं कि उस डब्बे में क्या पड़ा हुआ है आखिरकार। Crowbar ले चलते हैं नीचे। ग्रैंडपा से मैं ज्यादा डरता नहीं होता हूँ, मैं ज्यादा डरता हूँ Granny से। बट ग्रैंडपा से भी डर लगता है यार, उसके कभी कभी मैं पास जाता हूँ ना। ओके मुझे वेपन की मिल गया है, thank God यार, बस इसी की कमी थी मुझे। अब ये जो पियानो वाला रूम है ना, यहाँ पे एक बुक शेल्फ पड़ा हुआ है और यहाँ पे एक अटपटी सी बुक है, इसको आपने खींचना है और ये बुक शेल्फ हो जाएगा पीछे। और यहाँ इसके अंदर आपने घुसना है, इसको खोलना है और shotgun को पकड़ लेना है। और ग्लास फ्यूज याद रखना है, यहाँ पे इसके ऊपर पड़ा हुआ है, ठीक है। अब अपने चलना है सीधा ऊपर। ओ भाई तू कॉर्नर में क्या देख रहा है यार? पीठ पीछे गोली मारता नहीं होता हूँ मैं, बट आज मारनी पड़ी मुझे। चलो अब इसको ले चलते हैं सीधा ऊपर। अब आपको Granny ग्रैंडपा परेशान नहीं करेंगे, ठीक है, टेंशन मत लेना। अब इस लाल बिंदु को हमने शूट करना है और ये खुल जाएगा। Thank God यार। इसको यहीं पे ड्रॉप करते हैं। अच्छा चेन कटर मैंने नीचे ही रखा है मेरे ख्याल से। हाँ ये रखा है ना, चलो इसको ऊपर ले चलते हैं। अब ये दोनों चेन्स काटनी है मैंने और देखता हूँ यहाँ से क्या मिलेगा। Helicopter की की मिल गई है। भाई साहब सब कुछ अपने हिसाब से ही हो रहा है आज। अब helicopter की की को मैं ड्रॉप तो करना पसंद नहीं करता बिल्कुल भी, बट इसको करना पड़ेगा मुझे आज यहाँ पे। ओके यहाँ पे मैंने ड्रॉप कर दिया इसको। गायब नहीं होना प्लीज़, कभी कभी गायब भी हो जाती है ये। अब shotgun को पकड़ते हैं और अब मैं सोचता हूँ मुझे क्या क्या चाहिए। ये होगी मेरे पास helicopter की की, ठीक है। Crowbar की मदद से मुझे Gasoline का मिल जाएगा। चलो यहाँ पे इसको प्रेस करते हैं बार बार और हमें ढेर सारा एमो मिल जाएगा यहाँ से, ठीक है। अब हमारे पास काफ़ी चांसेस हैं इन तीनों को मारने के लिए। एक हो गया, ये हो गया दूसरा, वापस रीलोड करते हैं और ये हो गया तीसरा। अब ये वाला दरवाज़ा खुल जाएगा। अब अगर हम यहाँ पे आगे कदम रखेंगे ना तो ये वाला फाटक खुल जाएगा और हम सीधा नीचे चले जाएंगे, ठीक है। तो आपने ये नहीं करना है, आपने उससे पहले यहाँ पे एक ग्लास फ्यूज लगा देना है। उसकी मदद से ये वाली जो लाइट है ना ये ग्रीन हो जाएगी और आप यहाँ से आगे जा सकोगे, ठीक है। इसलिए अब हम ग्लास फ्यूज ले आते हैं बाहर से। उससे पहले हम यहाँ पे अबे रीलोड ही नहीं कर सकते, बुलेट्स खत्म हो गई। कोई बात नहीं, यहाँ पे भी बुलेट्स पड़ी हुई थी। चलो जी, दो बुलेट्स आ गई हमारे पास। अब हम उन दोनों की बैंड बजा सकते हैं। ये ले granny, one for you and where is that human being of no use, worthless piece. अबे यार ये काम के वक्त ये आता ही नहीं है कभी भी, इतनी ज़रूरत है मुझे उसकी इस वक्त। ये वाला रूम है देखा कि नहीं? हाँ देख लिया था। ओके, यहाँ बाथरूम में भी एक हिस्सा है, कबोर्ड है यहाँ पे, इससे हमें कुछ नहीं मिला। अब यहाँ पे आपके सबर का टेस्ट होगा, ठीक है। हमें चीज़ नहीं ना मिली जो हमें चाहिए थी, और वो था ग्रैंडपा, ताकि मैं उसको एक साथ ही डाउन कर देता और दोनों के दोनों मेरा पीछा छोड़ देते, बट ऐसा नहीं हुआ। ओके, मुझे Duct tape मिल गया यहाँ से, ठीक है। मुझे याद तो था कि मैंने Duct tape कहीं ना कहीं देखी है, बट मुझे याद नहीं आ रहा था कहाँ देखी है। अब हमें बस एक गैसोलीन कैन चाहिए, जो कि मुझे लगता है मेरे को यहाँ से मिल जाएगा, इस बक्से के अंदर मिल जाएगा वो। Crowbar तो मैंने नीचे ही फेंका था ना। अब मुझे लगता है मुझे ढाई मिनट खत्म होने का वेट करना चाहिए। दोनों को एक साथ दर्द दबोचूंगा, ठीक है, ताकि मुझे काफी ज्यादा टाइम मिल जाए। भाई ये गाने की आवाज़ यहाँ से आ रही है। अच्छा वो ग्रैंडपा किचन में है, बट मैंने गलती से एक बुलेट शूट कर दी थी। ओके Granny वहाँ पे है, ग्रैंडपा भी वहीं पे है। मुझे एक बुलेट चाहिए बस अब। ओके वहाँ पे पड़ी हुई है बुलेट एक। हेलो हेलो दोनों आ जाओ प्लीज प्लीज, दोनों आ जाओ, इकट्ठे होके आना यार। यार तुम मियाँ बीवी हो, एक साथ रहा करो यार हर जगह। यार अकेले आ रही है, कोई बात नहीं, ग्रैंडपा नीचे ही होगा कहीं। गाने सुन रहा था ना यहाँ पे। नहीं भाई पता नहीं कहाँ पे छुपा हुआ है, किस बिल में छुपा हुआ है ये। अच्छा सोए हुआ है यहाँ पे। हेलो ये लो, here I am. <laughs> बेचारा। अब I think मुझे shotgun को ऊपर ही ड्रॉप करना चाहिए, वो भी लोड करके, ठीक है। रिस्क नहीं लेना बिल्कुल भी। बेशक एक ही गन रख लेता हूँ, बट रख तो लेता हूँ ना। चलो जी, अब मुझे थोड़ा डर कम लग रहा है। इसको करते हैं यहाँ सिक्योरिटी रूम के बाहर ड्रॉप। अब उठाते हैं ये वाली Duct tape और इसको भी कर देते हैं यहाँ पे बाहर ड्रॉप, ठीक है। अब मुझे नीचे जाके सीधा Crowbar लेना है। ढाई मिनट है मेरे पास, काफी ज्यादा टाइम है, हो जाएगा। अब मुझे लगता है ऊपर उस डब्बे से मुझे गैसोलीन कैन मिल जाएगा और हमारा helicopter escape हो जाएगा सक्सेसफुल। हे भगवान, गैसोलीन ही हो यहाँ पे। अबे पैडलॉक की है यहाँ पे। एक काम करता हूँ, ग्लास फ्यूज को ऊपर ही ले चलता हूँ, ठीक है। क्या पता गैसोलीन कैन ऊपर ही पड़ा हो। Let's go up. तो भाइयों बहनों यहाँ पे लगेगा हमारा गैस फ्यूज और वो हो गया ग्रीन। अब यहाँ पे आगे जाके हम देखते हैं, अह, ये है हमारा helicopter. वाह यार कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब हमने ये वाला डोर यहाँ से खोल देना है। अब हमें इजी एक्सेस मिल जाएगा। यहाँ पे हम पूरा रोटेट करके जा सकते हैं। अब मुझे थोड़ी देर शांत रहना चाहिए और गैसोलीन कैन को ढूंढना चाहिए। ओके गाना लगा हुआ है, I just wanna go home, I don't wanna be at granny's house. अच्छा गाना बनाया इन्होंने यार, ये डाउनलोड करके सुनूंगा मैं। Granny's house, I just wanna stay, I don't wanna stay at granny's house, I just wanna go home. भाई पता नहीं क्या गा रहा हूँ मैं। <laughs> भाई और क्या जगह रह गई है, मेरे को समझ नहीं आ रहा है। हाँ ये है ना। अबे अच्छा नहीं है, नहीं है, इधर कुछ नहीं है। अबे बच्चे तो अभी तक मरा पड़ा हुआ है। <laughs> एक बार नीचे जाके देखता हूँ मैं कुछ मिस तो नहीं कर रहा हूँ। हम्म, हम्म, यहाँ पे तो नहीं है। अपने रूम में नहीं, यहाँ भी नहीं है। मैंने वहां ढूंढा जहाँ पे कभी कोई चेक ही नहीं करता है। अबे यहाँ पड़ा हुआ है ये। क्या यार, एकदम कोने में सटका के छुपाया हुआ था इन्होंने। आ जा यार मेरी जाने मन। शोर मच गया, अब मैंने क्लच मारना पड़ेगा। दोनों आ रहे होंगे एक साथ, पक्का दोनों आ रहे होंगे।
ओ भाई <laughs> मारी गई थी ऑलमोस्ट मुझे। ये लो जी, ये आप लो। अब अगर मैंने गलती से भी गैसोलीन कैन को ये शूट कर दिया ना तो मेरा helicopter escape वहीं का वहीं रह जाएगा। आहा, ये लो जी आप अपनी खुराक, और ये पकड़ता हूँ मैं गैसोलीन कैन और टाटा बाय बाय। हो गया जी, हो गया हाँ, Duct tape यहाँ काम रे। हो गया जी, हो गया हाँ, एस्केप आराम से। देखा ये दरवाज़ा खोलने से सहूलियत होगी कितनी। एक काम करता हूँ पहले सब कुछ यहाँ पे, नहीं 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 नहीं, कभी कभी चीज़ें गायब भी हो जाती हैं। फ्यूल कर दिया है फुल। Duct tape ले आते हैं अब नीचे से। पाँच सेकंड के अंदर अंदर लाऊंगा Duct tape, देखना। लो जी पकड़ ली Duct tape. चलो सात आठ आठ सेकंड लगे होंगे। अब हमने ये वाली जो पंखुड़ी है ना helicopter की, जो कि टूटी हुई है, इसको हमने जोड़ना है यहाँ से। यहाँ पे लगानी है हमने Duct tape और ये जुड़ गया, ठीक है। अब हमने बस पकड़नी है अपनी helicopter की, और हमने ध्यान रखना है कि ऊपर वो व्हाइट कलर का helicopter वाला साइन बना हुआ है कि नहीं। हाँ जी बना हुआ है। वो इसलिए बना हुआ है क्योंकि हमने helicopter का मैनुअल ले लिया था। अगर हमारे पास helicopter मैनुअल नहीं होगा ना तो हमारा helicopter क्रैश कर जाएगा। तो अब हमने यहाँ पे एंटर करना है और इंजन को करना है स्टार्ट, और हमारा एस्केप हो गया है सक्सेसफुल। अब Granny ग्रैंडपा आएंगे ऊपर हमें देखने के लिए, टाटा बाय बाय करेंगे नीचे से। ओके बाय बाय। <laughs> ना ना कर रहे हैं बेचारे। और ये मेरा लाइफ का फर्स्ट एस्केप है helicopter वाला, और इसी का मैंने ट्यूटोरियल दे दिया। चलो तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।